सीड्स। ये स्ट्रॉबेरी का मदर प्लांट है। इस प्लांट से बहुत सारे रनर के द्वारा स्ट्रॉबेरी के सीडलिंग तैयार किए जा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र। आज आपको बताऊंगा कि स्ट्रॉबेरी के प्लांट को कैसे ग्रो करवा सकते हैं। जनरली स्ट्रॉबेरी के प्लांट को दो तरफ से ग्रो करवा सकते हैं। पहला तो उसके बीज से, जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये स्ट्रॉबेरी का फ्रूट है, इसके फ्रूट के ऊपर ही छोटे-छोटे बिल्कुल माइन्यूट सीड्स पाए जाते हैं, जिसको सावधानी से निकाल के हम इसको ग्रो करवा सकते हैं। इस विधि को किसी दूसरे वीडियो में शेयर करेंगे। और दूसरे टाइप का होता है कि स्ट्रॉबेरी के रनर से हम ग्रो भी करवा सकते हैं। स्ट्रॉबेरी का रनर देखिए, ये प्लांट है ये मेरा, ये मतलब जनरली एक साल के बाद ही रनर निकलता है। ये रनर जब आता है तो इसको हम कैसे ग्रो करवा सकते हैं, इस वीडियो को हम आगे अभी चलिए देखते हैं। जब स्ट्रॉबेरी का प्लांट एक साल का हो जाता है तब उससे रनर निकलते हैं और उससे हमको ग्रो करवा सकते हैं। तो जनरली हमको करना क्या है कि जब हम नर्सरी से स्ट्रॉबेरी का प्लांट लाते हैं, उससे हम फ्रूट ले लिए ठंडी के टाइम में, जनरली अक्टूबर अक्टूबर के महीने में नर्सरी में बिकता है, तो उस टाइम हम ले लिए, उससे फ्रूट भी ले लिए। तो जब हमारा गर्मी का टाइम आता है तो जो भी लोग लगाए हैं वो गर्मी के टाइम में देखते होंगे कि स्ट्रॉबेरी का प्लांट सूख जाता है। तो क्या करना है, उसको हमको एकदम घने कहीं छाया, किसी गार्डन के किसी स्थान पे जहाँ पे घना छाया हो वहाँ रख दें, या नहीं तो घर के किसी कोने में रख दें जहाँ पे डायरेक्ट धूप या बहुत ज़्यादा गर्मी ना पड़ता हो, और सुबह के टाइम लगभग एक आध घंटे के लिए उसको धूप दिखा दें और फिर उसको कोने में रख दें। तो उससे क्या होगा कि गर्मी के टाइम में यदि उसको हम बचा ले गए तो जैसे ही बारिश का टाइम आएगा, और बारिश के टाइम में लगभग सितंबर के महीने में रनर निकलना स्टार्ट हो जाता है और यही रनर हमारा नया नया प्लांट को जन्म देता है। तो चलिए इसी विधि को हम देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, स्ट्रॉबेरी का रनर के द्वारा निकला हुआ ये स्ट्रॉबेरी का सीडलिंग्स है और ये ऐसा फील हो रहा है कि जैसे हवा में ग्रो कर रहा हो। हाँ, जस्ट जोक कर रहा हूँ मैं, हवा में नहीं ग्रो कर रहा है। ये देख रहे हैं, ये जहाँ से पत्तियाँ निकलती हैं वहीं से रनर निकलता है और सारा का सारा न्यूट्रिशन अपने मदर प्लांट से ही एब्जॉर्ब करता है। और ये देख रहे हैं छोटे-छोटे जड़ भी निकले हुए हैं, एक ब्राउन है और वाइट है। जो ब्राउन कलर का है वो थोड़ा पुराना है और जो वाइट है वो नया रूट है। अब आइए दिखाते हैं आपको जब से स्ट्रॉबेरी के रनर निकलना स्टार्ट हुए हैं उसके 24 दिन बाद का रिजल्ट। ये हमारा मदर प्लांट है, कितना हेल्दी प्लांट है आप देख ही सकते हैं। और एक धागे में लगभग 2 3 4 सीडलिंग तैयार हो सकते हैं स्ट्रॉबेरी के।
नाउ जो मैं आपको बात बता रहा था थोड़ी देर पहले कि भाई ये जो इसके रनर्स हैं वो रनिंग करते रहते हैं, यानी कि भागते ही रहेंगे, रुकेंगे नहीं, ये ग्रो करते रहेंगे।
और
तो देखें इसी में से ही एक स्टेम निकलती है, और उसके अंदर जो है वो एक ऐसा प्लांट जो है वो डेवलप हो जाता है जिसकी रूट्स भी होती हैं, and then we call it as a runner. ठीक है, अभी आपको बताएगा कि आगे क्या करेगा।
एक मदर प्लांट्स से चार पाँच धागे भी निकल सकते हैं। इसका मतलब ये है कि आप बहुत सारे सीडलिंग तैयार कर सकते हैं। ये शुरुआत में मैंने जो सीडलिंग दिखाया था, ये जो आगे का हिस्सा है यहीं से आगे बढ़ता रहता है और नई नई सीडलिंग तैयार होती रहती है। इसका रिजल्ट ये है कि आप देख सकते हैं कि इतने सारे स्ट्रॉबेरी के सीडलिंग तैयार हो चुके हैं हमारे रनर के द्वारा। स्ट्रॉबेरी के रनर के द्वारा निकले हुए सीडलिंग में यदि तीन चार पत्तियाँ आ जाती हैं तो किसी पार्ट में उसको लगाने के लायक हो जाता है, क्योंकि जब लगा देंगे तो अपने रूट के बलबूते वो न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करना शुरू कर देता है। और इस बीच जो धागा रहता है मदर प्लांट से लगा हुआ, उसको हम काटेंगे नहीं। और एक बात ध्यान देंगे, जो भी मिट्टी लेंगे हम वेल ड्रेनेज की वाले लेंगे, क्योंकि जो स्ट्रॉबेरी का प्लांट होता है वेल ड्रेनेज वाले मिट्टी में ही ग्रो कर सकता है। यदि जब उसमें पानी टिका तो उसका रूट सड़ सकता है और प्लांट सूख जाता है। और जिस पार्ट में हम लगा रहे हैं उस पार्ट में नीचे होल होना ज़रूरी है, क्योंकि एक्स्ट्रा पानी जो भी हो वो निकल जाए होल से। और ये आपको जो दिखा रहे हैं हम, केबल है, ये हमारे बिजली के लिए खींचा जाता है, ये ख़राब केबल था। इसी के द्वारा हम जो स्ट्रॉबेरी का सीडलिंग होता है इसको हम फिक्स करते हैं, क्योंकि ये मिट्टी में यदि उसको हम लगाएंगे ऐसे तो उसका जो धागा रहता है वो इधर-उधर हिलने के कारण वो ऊपर उठ जाता है। ये देख रहे हैं, ये जो मैंने केबल लिया है इसको छोटे-छोटे पार्ट में काट लिया हूँ और हल्का सा मोड़ दिया हूँ। अब मोड़ने के बाद जो धागा है, धागा का अगला हिस्सा है, उसी में मैं मिट्टी में फिक्स कर दूँगा। फिक्स करने से फ़ायदा ये होगा कि थोड़े समय के लिए, दो चार दिन के लिए तो तार के सहारे रहता है प्लांट, लेकिन जब रूट आगे ग्रो करता है तो अपने रूट के सहारे मिट्टी में फिक्स हो जाता है और अपने ही रूट से न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करना स्टार्ट कर देता है। और इसी प्रकार सारे के सारे जितने स्ट्रॉबेरी के सीडलिंग्स हैं सबको तार की सहायता से फिक्स कर लेंगे। और तार के अलावा आप किसी भी हार्ड चीज़ से उसको हम फिक्स कर सकते हैं। बस यही टारगेट है कि वो जो हमारा स्ट्रॉबेरी का सीडलिंग्स है वो कुछ दिनों के लिए तार की सहायता से या किसी अन्य चीज़ की सहायता से वो फिक्स रहे और उसमें कोई डिस्टरबेंस ना हो और इधर-उधर ना करे। और ये देख रहे हैं, एक गिलास में मैंने दो सीडलिंग को फिक्स किया हुआ है और फिक्स करने के बाद उसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी दे देंगे। पानी देने से फ़ायदा ये होगा कि रूट उसका ग्रो करना स्टार्ट कर लेगा और थोड़ा सा फिक्स भी हो जाता है उसका रूट पानी और मिट्टी के सहारे।
और आप लोग सोच रहे हो कि हमारा गमला इतना छोटा क्यों है। ये गमला छोटा नहीं है, इस गमले को मैंने थोड़ा सा मिट्टी में नीचे कर दिया है क्योंकि गिलास हमारा गमले की तुलना में थोड़ा नीचे था और नीचे होने की वजह से हमारा जो सीडलिंग था स्ट्रॉबेरी का वो उसमें सही से लग नहीं पा रहा था। इसलिए मैंने क्या किया, गमले को ही थोड़ा नीचे कर दिया और जो हमारा गिलास है गमले के लेवल में आ गया और स्ट्रॉबेरी के सीडलिंग को गिलास में मैंने आसानी से लगा दिया। और ये देखिए गिलास में मैंने स्ट्रॉबेरी के सीडलिंग को दिखा रहे हैं, ये, ये देख रहे हैं तार के टाइप हैं और कितने अच्छे से फिक्स भी हो गए। स्ट्रॉबेरी के सीडलिंग को फिक्स किया है नए पॉट में, उसके पाँच छः दिन बाद का है ये। देख रहे हैं कितना अच्छे से फिक्स हुआ है। अब इसमें से तार के कटिंग को हटा भी देंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है क्योंकि ये अपने रूट पे ये ग्रो करना स्टार्ट कर दिया है। ये देख रहे हैं सारे के सारे जितने भी स्ट्रॉबेरी के सीडलिंग्स हैं रूट के द्वारा अच्छे से मिट्टी में फिक्स हो चुके हैं। और बड़ी अजीब बात है, ये देख रहे हैं अभी भी रनर के थ्रू नया नया सीडलिंग्स निकलना स्टार्ट ही है। ये देख रहे हैं यहाँ पे मैंने उसको गिलास में
Runner will always try to learn, ठीक है ना, वो रन ही करेगा, उसका काम, उसका नाम ही रनर है, तो वो भागता ही रहता है।
लगा दिया है, फिर भी उसके आगे एक जो निकल रहा था उसके थ्रू ये नया एक और सीडलिंग तैयार हो रहा है।
नया फोन लेना है लेकिन बजट नहीं है तो।
सा हो गया है क्योंकि सारा न्यूट्रिएंट्स इसी से ले रहा था, लेकिन जब मैंने इसको फिक्स कर दिया है तब ये अपने अपने रूट से लेना चालू कर दिए हैं। ये सब जितने भी सीडलिंग्स मैं आपको दिखा रहा हूँ रनर निकलने के लगभग 45-46 दिन बाद का है ये सब। और इतने सारे रनर के थ्रू सीडलिंग्स निकले कि आपको दिखा रहे हैं कि एक गिलास में ये देख रहे हैं इसमें तीन सीडलिंग हैं और इसमें भी ध्यान से देखिए तो इसमें भी तीन सीडलिंग्स हैं, मतलब बहुत में भी मैंने भी इतने अधिक निकले रहा है, इसमें दो है थ्रू कम से कम होगा दिखते हैं। और जो लास्ट में ये देख रहे हैं जो छोटे वाले गमले में है, सबसे लास्ट में ये निकला हुआ सीडलिंग्स है। तो लास्ट में निकला हुआ सीडलिंग थोड़ा कमज़ोर होता है कंपेरिजन टू जो पहला वाला निकला होता है, क्योंकि जब पहला वाला निकलता है तो वो शुरुआत से ही न्यूट्रिशन लेना स्टार्ट कर देता है, लेकिन जब ये लास्ट वाला निकलता है तो लास्ट वाला थोड़ा कमज़ोर होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मदर प्लांट से लगे हुए स्टेम लाइक स्ट्रक्चर यानी रनर को मैंने काटा नहीं था, तो हमारे अब जितने भी प्लांट हैं सारे के सारे डेवलप हो चुके हैं और अपने रूट के थ्रू।
अब ये इनको काट देंगे तो ये जो एक एक ग्लास के अंदर जो पौधा है, अब ये कंप्लीट न्यू पौधे की जो है वो शक्ल इख्तियार कर लेगा एट द एंड। तो in this way the strawberries are जो है ना वो propagated with the help of runners. I hope कि आप लोगों को जो है ये अब एक डिटेल जो है वो एक जो है ना वो समरी मिल गई होगी कि किस तरीके से जो है वो, आ, जो है ना ये चीज़ें जो है ना वो मूव आउट करती हैं। So moving towards the next thing, ठीक है, अब हम जो है वो अपने जो है ना वो टॉपिक की तरफ चलते हैं कि क्या है ये, ठीक है। हम इनको जो है वो डिस्कस कर चुके हैं। Now we have micro propagation, ठीक है। माइक्रो प्रोपगेशन जो है वो एक आर्टिफिशियल प्रोसेस है, ठीक है, जिसके अंदर हम क्या कर देते हैं कि भाई टिश्यू कल्चर या सेल कल्चर की जो टेक्निक्स हैं उनको यूटिलाइज करके हम क्या करते हैं जो है वो प्लांट्स को प्रोपगेट करने की कोशिश कर देते हैं, ठीक है। इनको माइक्रो इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनको इनके अंदर टिश्यू कल्चर या सेल्स इन्वॉल्व होते हैं। That's why we call it as a micro propagation, ठीक है। माइक्रो प्रोपगेशन में क्या किया जाता है कि इनवाइट्रो या वाइट्रो टेक्निक्स को यूज करके एसेक्सुअल मीन से जो है वो वेजिटेटिव पार्ट्स को जो है वो प्रोपगेट किया जाता है, और ये आजकल जो है वो बहुत कॉमनली हो रहा है in terms of banana and others. अब इसके तीन टाइप्स होते हैं। पहला होता है मेरिस्टेम कल्चर। मेरिस्टेम कल्चर में क्या होता है, मेरिस्टेम का मतलब है आपका जो एपिकल है, शूट की जो टिप होती है, हम वहां से जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज होते हैं उनको जो है वो हंट करते हैं, देन उनको स्टेराइल किया जाता है, एंड देन उनको जो है वो एक जो है वो प्रॉपर जो है वो ग्रोथ मीडियम में जो है वो रखा जाता है, एंड देन ये उसी टेस्ट ट्यूब के अंदर जो है वो ग्रो करते हैं, और जब ये थोड़े से बड़े हो जाते हैं तो हम इनको जो है वो किसी पॉट के अंदर या नर्सरी के अंदर जो है वो ट्रांसफर कर देते हैं, and then ultimately a new plant will grow from that. So ये जो है वो आपकी जो है वो मेरिस्टेम कल्चर है। मेरिस्टेम कल्चर में हम क्या कर देते हैं कि प्लांट का जो टॉप होता है या टिप होता है, जैसे यहाँ से आप देख रहे हैं कि ये वाला हिस्सा हमने तोड़ा, ये जो शूट की टिप थी ये ब्रांच हमने निकाल दी, सिर्फ टिप को रखा, इसको पहले साफ किया, डिस्टिल वाटर वॉश किया, देन स्कैल्पल की मदद से जो है वो इसको काट दिया और इसकी जो एपिकल टिप थी सिर्फ उसको यूटिलाइज करेंगे हम। इसीलिए इसको कहा जाता है कि भाई ये क्या है, मेरिस्टेम कल्चर है। इसी तरीके से हम क्या कर देते हैं कि एक डिजीज फ्री प्लांट जो है वो ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सॉइल का जो है वो इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, तो आपका जो प्लांट होता है वो डिजीज फ्री होता है। दूसरा होता है कैलस कल्चर, ठीक है। कैलस कल्चर में क्या किया जाता है कि प्लांट का कोई भी पार्ट आप यूज कर सकते हैं। मेरिस्टेम कल्चर में हम क्या कर देते हैं, जो शूट की टिप वाला पार्ट है उसको यूज करते हैं, और कैलस कल्चर के अंदर जो है वो हम कोई भी जो है वो पार्ट जो है वो उसको कर सकते हैं, उसमें से कैलस बनते हैं, देन कैलस को एक ग्रोथ मीडियम के अंदर जो है वो रखा जाता है, एंड देन अल्टीमेटली एक नया जो है वो प्लांट जो है वो डेवलप होना जो है वो शुरू हो जाता है। And the third and last one is the suspension culture. Suspension culture में हम ये कैलस कल्चर की जो है वो एडवांस स्पीड है। कैलस कल्चर में जब आप आ जाए तो कैलस के जो है वो सेल्स के जो लम्स हैं उनको अलग किया जाता है और एक सेल को एक नए ग्रोथ मीडियम में जो है वो ग्रो किया जाता है, जिससे प्रैक्टिकली जो है वो आपका एक नया पौधा जो है वो स्टार्ट होता है। सो दिस इज जो है वो आपका micro propagation. With this I end up my lecture here. Sorry guys, uh, I am not feeling well from last one week. I am still having a sore throat and uh, my voice is not clear yet.
सो इसी वजह से जो है वो मैंने वीडियोस का सहारा लिया एंड आई बिलीव दैट कि मैं आपको जो है मुझसे ज़्यादा आप जो है वो उन वीडियोस से जो है वो सीख सकते हैं। सो आई होप कि आप सब लोगों को जो है वो चीज़ें अच्छे से समझ आई होंगी। I am now open for the questions. आज हमारे पास आधा घंटा है, आप जितने क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं पूछ लें। So thank you very much.